तो दोस्तों सबसे पहले आप इस फोटो का रिजल्ट देखिए। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि पहले जो फोटो था हमारा वो कुछ इस प्रकार से था और उसके बाद जो यहाँ पे फोटो देख सकते हो एडिट करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको दिख रहा है। दोस्तों ये जो एडिटिंग है दोस्तों ये मैंने सुपर मैजिक टूल से एडिट किया हुआ है, जिसमें कि आपको एक टूल मिलता है face cleaning and face smooth. दोस्तों इस टूल की मदद से आप इस तरह के किसी भी फोटो को बहुत ही आसानी से एडिट करके इस प्रकार से क्लीन और फेस को स्मूथ कर सकते हो और साथ में आप किसी भी प्रकार के पिंपल को बहुत ही आसानी से नेचुरली पिंपल रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों जैसे कि आपको फोटो में बिफोर और आफ्टर दिखाया गया, तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि इस टूल बहुत ही क्विक तरीका से हम किसी भी फोटो को एडिट कर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रितेश और Ritesh BNK की इस कमाल के नए वीडियोस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको आज बहुत ही आसानी से बताएंगे कि किसी भी फोटो का हम Face Clean कैसे कर सकते हैं, पिंपल रिमूव कैसे कर सकते हैं और फेस को स्मूथ रीटचिंग कैसे कर सकते हैं, वो भी super magic tool की मदद से। तो दोस्तों देख सकते हैं कि मैंने जो फोटो लिया है वो डायरेक्टली इंटरनेट से उठाया है। मैं इसको राइट क्लिक करके कॉपी इमेज के ऊपर क्लिक करता हूँ। उसके बाद मैं अपना Photoshop को ओपन कर रहा हूँ। दोस्तों Photoshop हमारा ये ट्वेंटी ट्वेंटी वर्जन है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पे Photoshop ओपन हो चुका है और उसके बाद ये जो super magic tool software है दोस्तों, ये सॉफ्टवेयर मैंने अपने Photoshop में इसको इंस्टॉल किया हुआ है। तो चलिए मैं यहाँ पे ये जो फोटो है इसके ऊपर राइट क्लिक करके कॉपी इमेज के ऊपर क्लिक करता हूँ। उसके बाद अपने Photoshop के अंदर जाऊँगा, फाइल में क्लिक करूँगा, न्यू के ऊपर क्लिक करूँगा और सिंपली क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो भी फोटो मैंने कॉपी किया है उसी के साइज के हिसाब से यहाँ पर एक न्यू डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिक बन जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कंट्रोल प्लस we button को दबाएंगे तो यहाँ पर जो फोटो है वो हमारे इस Photoshop पेज में आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कि इस फोटो में पिंपल बहुत ज़्यादा है, थोड़ा फेस जो है ऑयली है, इसको क्लीन भी करना है। और ये जो पिंपल है दोस्तों इसको बिल्कुल ही आसानी से इसको गायब करने वाला हूँ, एकदम नेचुरल लगेंगे। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा कि ये जो super magic tool है यहाँ पर आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है फेस क्लीन और स्मूथ, इस बटन पे क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा ये मेकअप पॉइंट का जो सॉफ्टवेयर है सुपर मैजिक टूल का, ये पैनल हमारा ओपन हो चुका है। उसके बाद क्या करना है दोस्तों कि सबसे पहले यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको फेस स्मूथ बटन मिलता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे फेस स्मूथ करने वाला हूँ दोस्तों इसको। तो सबसे पहले दोस्तों क्या करना है कि कोई भी फोटो आप इस प्रकार से ओपन करेंगे और फेस क्लीन करने के लिए जाएंगे तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे फिनिश वर्क वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। सबसे पहला जो बटन दिखेगा आपको फेस स्मूथ, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक सरफेस ब्लर के नाम से एक पैनल खुल गया है। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखिए फोटो को। उसके बाद यहाँ पे आपको रेडियस और थ्रेशोल्ड का ऑप्शन मिलता है। मैं थोड़ा फोटो को जूम करके आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको आसानी से दिख पाए और समझ में भी आए आपको। तो यहाँ पर दोस्तों रेडियस को अगर आप बढ़ाएंगे तो ये क्या होगा कि ये ओरिजिनल हो जाएगा फोटो। तो इसको थोड़ा कम करना है और यहाँ पे थ्रेशोल्ड है इसको बढ़ाना है। इसको आप जितना बढ़ाएंगे फ़ोटो उतना ही ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा इसको और कम करेंगे, ज़्यादा कम नहीं करना, हल्का इसको भी बढ़ाना है।
रेडियस को। यहाँ पर मैंने 18 परसेंट और 71 परसेंट इसको कर रखा हूँ। आप चाहो तो थोड़ा सा और कम भी कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं इतना रखा हूँ और उसके बाद सिंपली आपको ओके बटन में क्लिक कर देना है। और जैसे ही ओके बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे हाई पास का ऑप्शन आ जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे 0.1 परसेंट कर देना है। इसको ज़्यादा करेंगे तो ज़्यादा टेक्सचर होगा, उससे आपका स्किन का जो यहाँ पे रेडियस है वो भी दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको मैं ओके करता हूँ 0.1 परसेंट पे क्लिक करके। ये इसको आप बाय डिफ़ॉल्ट भी रख सकते हैं। उसके बाद ये कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर आपके सामने ऑटोमेटिक ब्रश सेलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद इसका जो साइज होगा यहाँ से आपको बढ़ा लेना है दोस्तों। थोड़ा चाहो तो इसको कम भी कर सकते हो यहाँ से। और उसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है, सॉफ्ट ब्रश लेना है और हार्डनेस को जीरो कर देना है, पिक्सल बढ़ाना है। देखिए ऊपर में जो यह सेटिंग दिख रहा है नॉर्मल या ऐसे ही रहने देना है। Hundred percent opacity, flow hundred percent smoothing दस परसेंट रखना है। ये सिंपल आपको ऐसे ही ऑप्शन रखना है दोस्तों। और उसके बाद अपने फेस के ऊपर इस प्रकार से ब्रश को चलाना है। देखिए तो जैसे ही ब्रश को मैं चला रहा हूँ ऑटोमेटिक ये फेस को क्या कर रहा है, यहाँ पे क्लीन कर रहा है। इसका जो पिंपल है उसको बहुत ही आसानी से नेचुरली गायब कर रहा है। आप देख सकते हैं मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, बस इसके ऊपर मैं चला रहा हूँ सिंपली, ये ऑटोमेटिक गायब कर रहा है। देखिए जहाँ जहाँ पर मैं चला रहा हूँ ये वहीं वहीं पे गायब कर रहा है। बस इसको चलाना है थोड़ा सा सावधानी पूर्वक, ताकि आपका जो जहाँ पे आ, मतलब पिंपल हो वहीं पे इसको चलाएं तो ये थोड़ा और बेस्ट वर्क करता है। तो देखिए इसको मैं जहाँ जहाँ पे चलाया हूँ देखिए बिल्कुल से यहाँ पे गायब हो चुका है दोस्तों। तो उसके बाद दोस्तों अभी आपको क्या करना है कि इतना वर्क करने के बाद आपको फिनिश वर्क बटन में क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद थोड़ा सा इस फेस के ऊपर थोड़ा टोन भी लाना है। तो एक बार क्या करेंगे, फिर से फेस स्मूथ बटन पे क्लिक करूंगा और सिंपली आपको ओके बटन में क्लिक कर देना है और इसको भी ओके बटन में क्लिक करना है। थोड़ा सा इसका रेडियस जो है हल्का सा यहाँ पे बढ़ाएंगे ताकि जो इसका टोन है वो बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव कर दूंगा मैं और यहाँ से ओके पे क्लिक करूँगा। और उसके बाद अब जो ब्रश आया है सिंपली यहाँ पर फेस के ऊपर जहाँ जहाँ पर मुझे इसका टेक्सचर को वापस लाना है मैं वहाँ वहाँ पर चला देता हूँ इसको। तो देखिए दोस्तों मैं यहाँ पर एक बार फिर से ब्रश को चला दिया हूँ। उसके बाद फेस स्मूथ बटन पे क्लिक करना है आपको और उसके बाद ओके बटन में क्लिक करेंगे। यहाँ से लेवल ऑप्शन खुलेगा तो यहाँ से आप थोड़ा सा लेवल को इस प्रकार से बढ़ा सकते हैं आवश्यकता अनुसार अपने फ़ोटो के ऊपर और ओके बटन में क्लिक करेंगे। और यहाँ से रेड बटन है तो रेड यहाँ पे कलर सेलेक्ट है, यहाँ पे सेलेक्टिव कलर ओपन हो गया है, इसको थोड़ा सा बढ़ाएंगे यहाँ से। और उसके बाद येलो को भी हल्का सा माइनस करेंगे ब्लैक को, तो देखेंगे कि थोड़ा सा टोन जो है कि बढ़ चुका है। उसके बाद ओके बटन में क्लिक करेंगे, फिर ओके पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको कर्व्स को अगर छेड़ना है तो छेड़ सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसको बढ़ा के देखता हूँ, देखिए ज़्यादा ही लाइट कर रहा है। तो आप चाहो तो इस लाइट को बढ़ा भी सकते हो या फिर आप थोड़ा इसको कम भी कर सकते हो। चलिए इसको भी मैंने थोड़ा यूज कर लिया। उसके बाद अब आपको कुछ भी नहीं करना है, इसके ऊपर लिप कलर थोड़ा ऐड करना है ताकि देखने में थोड़ा अच्छा लगे। तो लिप कलर बटन में क्लिक करूँगा आपको डायरेक्टली क्लिक नहीं करना, जैसे लिप कलर करना है तो लिप हो जाएगा, नहीं, आपको स्टार्टिंग से फॉलो करते हुए आना है बटन को, तभी ये काम करेगा। तो इसलिए मैं आपको ये ट्यूटोरियल स्पेशल दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे इस प्रकार से आप लिप को लगाएंगे और ध्यान रहे दोस्तों कि ये जो लिप का कलर है यहाँ पे इसको इस प्रकार से आराम से पेस्ट करना है, नहीं तो थोड़ा सा यहाँ पे बाहर आपका अगर ये कलर पेस्ट हो जाएगा तो वो ठीक नहीं लगेगा दिखने में। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट हमने रेड कलर का यहाँ पे लिप कलर लगाया है। तो यहाँ पे जब भी आप लिप कलर को अप्लाई करेंगे तो रेड यानी कि लाल कलर में ही यहाँ पे लगेंगे। तो आपको अगर इसका कलर चेंज करना है तो लिप कलर चेंज बटन में साइड में मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको कोई भी यहाँ पे कलर को ऐड कर सकते हो। देखिए कितना बेस्ट लग रहा है। थोड़ा और हल्का करना चाहते हो तो करके ओके पे क्लिक कर दें। तो देखिए यहाँ पर अभी हमारा जो है कि लिप का कलर ऐड हो चुका है। आप चाहो तो दोबारा भी चेंजेस वगैरह कर सकते हो। तो मैं एक बार फिर से क्लिक करता हूँ लिप कलर चेंज और यहाँ से हल्का सा चेंज कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने लिप कलर को चेंज कर दिया हूँ, थोड़ा एकदम नेचुरल लगना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए आई शाइनिंग है, थोड़ा सा आई शाइनिंग बढ़ाना है तो आई शाइनिंग के ऊपर क्लिक करूँगा और इसका ब्रश का साइज बढ़ा लूँगा और एक बार क्लिक करूँगा, देखिए आई का जो शाइनिंग है वो यहाँ पे बढ़ जाएगा कुछ इस प्रकार से। देखिए यहाँ पे आई हमारा शाइन कर रहा है बहुत ही आसानी से। थोड़ा सा लिप के ऊपर अगर चला देंगे तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे लिप भी शाइनिंग हो जाएगा। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितना गजब का यहाँ पे जो है कि हमारा लुक आ चुका है फोटो में दोस्तों। अब यहाँ पे एक और ऑप्शन है फेस साइन। फेस साइन के ऊपर क्लिक करेंगे तो एक ब्रश सेलेक्ट होगा और जहाँ जहाँ पे इसको आप शाइनिंग करना चाहते हो वहाँ वहाँ पर आप इसको शाइनिंग यूज कर सकते हो। क्लिक करेंगे शाइनिंग बढ़ जाएगा, इसका टोन बढ़ जाएगा। तो चलिए यहाँ पर इतना कंप्लीट हो चुका है। अब इसको मैं फिनिश वर्क के ऊपर क्लिक कर देता हूँ दोस्तों। तभी मैं इस पैनल को साइड में कर लेता हूँ और लेयर पैनल को यहाँ पे साइड में करता हूँ। तो यहाँ पर देखेंगे कि फिनिश वर्क करने के बाद सिंगल लेयर बन चुका है दोस्तों। ऐसे मैंने फिनिश वर्क के ऊपर क्लिक कर दिया हूँ तो इसका बिफोर आफ्टर नहीं दिख पाएगा, क्योंकि बिफोर आफ्टर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे एरर आएगा, क्योंकि इसका जो सेटिंग है वो सिंगल लेयर में हो चुका है। तो इस हिसाब से यहाँ पे बिफोर आफ्टर नहीं दिखेगा। अब इसका बिफोर आफ्टर देखने के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, तो ये जो इमेज है इसके ऊपर राइट क्लिक करके कॉपी इमेज के ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ पे Photoshop पे आके कंट्रोल भी दबाऊंगा तो यहाँ पर देखिए कि वही वाला फोटो दोबारा पेस्ट हो चुका है। यहाँ पे लेयर में भी देख सकते हैं। अभी इसको मैं हाइड करता हूँ तो देखिए पहले फोटो किस तरीका से था और अब जो एडिट होके फोटो बना है वो किस तरीका से है। देखिए बिफोर आफ्टर, बिफोर आफ्टर, कितना ही गजब तरीका का ये फोटो बन चुका है। एकदम नेचुरली तरीका से आप अपने फेस को क्लीन कर सकते हो और आप पिंपल को गायब भी कर सकते हो एकदम बहुत ही आसानी से। बस इस टूल को थोड़ा यूज करने का तरीका अलग अलग होता है दोस्तों, तो तो इसको यूज आप जितना अच्छे तरीका से करेंगे उतना बेस्ट तरीका से आपका जो फोटो होगा वो एडिट हो जाएगा। और अगर आप इस फोटो को सेव करना चाहते हैं दोस्तों तो सेव फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे देखिए सेव का यहाँ पे डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है और सेव कर दूंगा।
और यहाँ से ओके बटन में क्लिक करूँगा तो ये फोटो हमारा सेव हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि सॉफ्टवेयर को आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो। इस सॉफ्टवेयर का प्राइस नौ सौ निन्यानवे रुपया है और आप इसको छह सौ निन्यानवे में एक डिस्काउंट प्राइस में कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो जब से दोस्तों ये सॉफ्टवेयर लॉन्च हुआ है उसी दिन से ये प्राइस अभी तक नौ सौ निन्यानवे है और आगे भी इसका प्राइस नौ सौ निन्यानवे रुपया ही रहने वाला है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में हम आपको कुछ डिस्काउंट देने वाले हैं जिसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से इस सॉफ्टवेयर को थोड़े डिस्काउंट में इसको आप डाउनलोड कर पाओगे। दोस्तों थोड़े नहीं, आपको पूरे के पूरे थर्टी परसेंट का डिस्काउंट देने वाला हूं, जिसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से छह सौ निन्यानवे रुपए में इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको डिस्काउंट कूपन देने वाला हूं, जिसकी मदद से सिर्फ पांच लोगों को ये कूपन मिलेगा और उस कूपन की मदद से इस नौ सौ निन्यानवे वाले सॉफ्टवेयर को मात्र छह सौ निन्यानवे रुपए में डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप इसको डाउनलोड करेंगे। दोस्तों इस सॉफ्टवेयर को बाय करने के लिए आपको डायरेक्टली मेरे वेबसाइट पे आना है। मेरा वेबसाइट का नाम है दोस्तों Ritesh B N K dot com. तो दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से आप इस वेबसाइट पे पहुंच सकते हैं, या फिर आपको सॉफ्टवेयर का डायरेक्ट डाउनलोड लिंक भी मिल सकता है, उस पर क्लिक करेंगे तो आप हमारे डायरेक्ट सॉफ्टवेयर के ऊपर चले जाएंगे। ये हमारा वेबसाइट का होम पेज है दोस्तों। तो यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा फीचर प्रोडक्ट में यहाँ पर super magic tool software मिल जाएगा। यहाँ पे नौ सौ निन्यानवे रुपये प्राइस आपको दिख रहा है। तो इसको डाउनलोड करना है और कैसे डाउनलोड होगा ये आपका थर्टी परसेंट डिस्काउंट में मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको एक कूपन कोड ऐड करना पड़ेगा। तो बाय now button में क्लिक करना है दोस्तों। तो ये नाम, फ़ोन और ईमेल आईडी डालना है। यहाँ पर दोस्तों तीनों सेक्शन को फिल कर देना है। या फिर दोस्तों अगर आप हमारे होम पेज में है तो यहाँ पे शॉप बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर एंड टूल का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको सुपर मैजिक टूल दिख जाएगा। सिंपली बाय now button में क्लिक करना है। यहाँ पर एक सॉरी समथिंग वेंट रॉन्ग ये ऐसे ही आता है दोस्तों, इसको ओके पे क्लिक करेंगे, सीधा आपको रिडायरेक्ट कर देगा यहाँ पर आपको। उसके बाद यहाँ पर भी आप अपना फिर से नाम और फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी डाल देंगे। और ऑलरेडी अगर यहाँ पे देखेंगे कार्ट बटन में वन लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि अगर आप पहले से ये प्रोडक्ट ऐड ऐप के कार्ट में तो दोबारा से ये कार्ट में नहीं जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ध्यान देना कि यहाँ पर अगर आपका कार्ट में ऑलरेडी यहाँ पे प्रोडक्ट है तो आपको कार्ट बटन में क्लिक करना है और यहाँ पे चले आना है। यहाँ पर आप अपना कूपन कोड डाल सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर कूपन कोड का ऑप्शन है, यहाँ पर आप लिख देंगे old U S E R, old user लिखेंगे और अप्लाई कूपन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि आपका जो प्राइस है यहाँ पे नौ सौ निन्यानवे से घट के और यहाँ पे अब आपका प्राइस जो है छः सौ निन्यानवे रुपया हो चुका है। उसके बाद प्रोसेस टू चेकआउट आप करेंगे तो सीधा आप यहाँ पर चले आएंगे, नाम और फ़ोन ईमेल आईडी डालेंगे और डायरेक्टली अगर आप यहाँ ऑप्शन में है और यहाँ पर कूपन अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी आप कूपन अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कूपन अप्लाई है, यहाँ पे कूपन डालेंगे, कूपन नंबर ओल्ड यूजर लिखेंगे और अप्लाई कूपन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर ये जो प्राइस है वो आपका कम हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नाम, फ़ोन और ईमेल आईडी डाल के यहाँ पर पे एंड डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर आपके सामने क्या होगा कि यहाँ पर आपके सामने क्यूआर कोड ओपन हो जाएगा और जैसे ही आप यहाँ पे पेमेंट स्कैन करके कर देंगे ऑटोमेटिक ये जो फाइल है दोस्तों आपके पास डाउनलोड हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों फाइल डाउनलोड होने के बाद इसको इंस्टॉलेशन का जो इसका जो प्रक्रिया है वो आपको डायरेक्टली वीडियो के उस डाउनलोड फाइल में ही मिल जाएगा, एक वीडियो मिल जाएगा, उसको कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे क्या करना है, सारा कुछ मिल जाएगा। उसके बाद आप मुझे व्हाट्सअप करेंगे तो वहाँ पर आपको की प्रोवाइड किया जाएगा और कोई भी दिक्कत होती है तो डायरेक्टली आपको एनीडेस्क द्वारा आपके कंप्यूटर में इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉलेशन करने में आपकी मदद की जाती है। तो, तो आपको इस सॉफ्टवेयर को यूज करने में और इंस्टॉल डाउनलोड करने में कोई भी समस्या नहीं होने वाली है।